नमस्कार, मैं ज्योतिषाचार्य doctor Dilip Kumar, PhD gold medalist, Navyug Jyotish शिक्षण संस्थान की पाठशाला में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको TRANSIT of Saturn, शनि के गोचर के बारे में बताऊंगा। ज्योतिष में नौ ग्रह होते हैं। नौ ग्रहों में शनि एक ऐसा ग्रह है जिससे सभी घबराते हैं। शनि का नाम लेने से भी लोग भयभीत हो जाते हैं। शनि दंडाधिकारी है। शनि हमारे कर्मों का फल देते हैं। यदि हमारे कर्म अच्छे हैं तो शनि देव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। हमारे पिछले जन्मों के कर्मों के अनुसार ही शनिदेव कुंडली में स्थित होते हैं। शनि सूर्य पुत्र हैं, लेकिन सूर्य के ही सबसे बड़े शत्रु हैं। शनि के सूर्य के अतिरिक्त चंद्र और मंगल भी शत्रु हैं। गुरु को शनि सम मानते हैं। ज्योतिष में शनि को नपुंसक ग्रह माना जाता है। शनि एक राशि में लगभग ढाई वर्ष तक रहते हैं तथा पूरा भचक्र जोडियक यानी कि बारह राशि पार करने में लगभग तीस साल लगते हैं। शनि इस समय अपनी उच्च राशि तुला राशि में गोचर कर रहे हैं तथा दो नवंबर दो हज़ार चौदह को रात्रि आठ बजकर तिरपन मिनट पर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। शनि राशि परिवर्तन से लगभग छह महीने पहले ही अपना प्रभाव देना शुरू कर देते हैं। शनि गोचर के अंत में, गोचर में राशि के बिल्कुल अंत में यानी कि बीस डिग्री और तीस डिग्री के बीच में ही अधिक फल देते हैं। शनि की अपनी राशियां मकर राशि व कुंभ राशि हैं। तुला राशि में शनि उच्च के हो जाते हैं। शनि के नक्षत्र पुष्य, अनुराधा और उत्तराभाद्रपद हैं। गोचर में शनि जन्मकालीन चंद्रमा से त्रिष्टाय भाव यानी कि तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में शुभ फल प्रदान करते हैं। शनि जब जन्मकालीन चंद्रमा से बारहवें भाव में प्रवेश करते हैं तो साढ़े सती आरंभ हो जाती है और जब जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे भाव में प्रवेश करते हैं तो साढ़े सती समाप्त हो जाती है। इस समय कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि पर साढ़े सती चल रही है। शनि के वृश्चिक राशि में प्रवेश से कन्या राशि की साढ़े सती समाप्त हो जाएगी, वह धनु राशि की साढ़े सती स्टार्ट हो जाएगी।
जन्मकालीन चंद्रमा से फोर्थ हाउस में शनि का ट्रांजिट शनि की ढैया कंटक शनि कहलाता है तथा जन्मकालीन चंद्रमा से आठवें भाव में शनि का ट्रांजिट अष्टम ढैया कहलाता है। इस समय कर्क राशि व मीन राशि पर शनि की ढैया चल रही है। वृश्चिक राशि में शनि के प्रवेश से कर्क व मीन राशि की ढैया समाप्त हो जाएगी तथा सिंह व मेष राशि की ढैया स्टार्ट हो जाएगी। अब मैं आपको वृश्चिक राशि में शनि के ट्रांजिट का फल प्रत्येक राशिवार बताता हूं। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए शनि का आठवें भाव में एट्थ हाउस में ट्रांजिट अष्टम शनि की ढैया यानी कि स्टार्ट हो गई। अष्टम शनि की ढैया में अशुभ फल ही प्राप्त होंगे। मेष राशि वालों को शारीरिक कष्ट प्राप्त होंगे, दुर्घटना होने के योग हैं, सरकार से राजा से भय रहेगा तथा दंड प्राप्त हो सकता है। सरकार से राजा से भय होने के कारण उनको मानसिक अशांति भी रहेगी। मेष राशि वालों के लिए पत्नी की मृत्यु तक हो सकती है, पुत्र से दूर जाना पड़ सकता है, धन हानि हो सकती है, बुरे व्यक्तियों से मित्रता के कारण परेशानियां होंगी, जुए, लॉटरी इत्यादि गलत कामों के कारण जीवन में दुख आएंगे, सभी कार्यों में असफलता प्राप्त होगी। शनि की ढैया 26 जनवरी 2017 को रात सात बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। वृष राशि। वृष राशि के सातवें भाव में शनि का गोचर जीवन साथी को रोग देता है तथा जीवन साथी को मृत्यु तुल्य कष्ट प्राप्त होता है। वृष राशि वालों को गुप्त रोग होने की भी संभावना है। मानसिक पीड़ा बढ़ जाएगी, धन हानि होगी, मान सम्मान में कमी आएगी, व्यापार में हानि होगी, नौकरी छूट जाने की नौबत आ सकती है। वैवाहिक जीवन में परेशानी होगी तथा घर से दूर जाना पड़ सकता है। यात्राओं में कष्ट भी होगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि के छठे भाव में शनि का गोचर शुभ फल प्रदान करेगा। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी, शत्रु खुद ही हार मान लेंगे। मिथुन राशि वालों को भूमि, मकान, जमीन जायदाद का सुख प्राप्त होगा। मकान बनवाने के लिए शुभ समय है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, रोगों से मुक्ति मिलेगी, धन लाभ होगा, लाभ के अवसर बढ़ जाएंगे, स्त्री सुख प्राप्त होगा, सुखों में वृद्धि हो जाएगी तथा सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी।
कर्क राशि। कर्क राशि के पाँचवें भाव में शनि का गोचर अशुभ फल देगा। <clears throat> धन की कमी हो जाएगी, बुद्धि भ्रमित हो जाती है, कोई योजना नहीं बना पाते हैं, सभी योजनाएँ फेल हो जाती हैं। संतान को रोग होता है तथा संतान को कष्ट होने के कारण मानसिक अशांति हो जाती है। धन की कमी के कारण सुख में कमी हो जाती है। अधिकांश समय गलत लोगों में व्यतीत होता है। जीवन साथी से प्रेम कम हो जाता है तथा पारिवारिक कलह बढ़ जाते हैं। व्यापार में घाटा होता है। सिंह राशि। जन्मकालीन चंद्रमा से फोर्थ हाउस में शनि का ट्रांजिट यानी कंटक शनि की ढैया स्टार्ट हो जाएगी। सिंह राशि वालों के लिए ये अशुभ है। घर बदलना पड़ सकता है, संबंधियों से दूरी हो जाती है, शत्रु बढ़ जाते हैं, नौकरी में ट्रांसफ़र हो जाती है तथा धन की कमी हो जाती है। समाज में अपयश मिलता है, अपमान होता है तथा राजा या सरकार से कष्ट प्राप्त होते हैं। जीवन साथी से दूर रहना पड़ता है, धन नाश होता है तथा सभी बुरे फल प्राप्त होंगे। कन्या राशि। कन्या राशि जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे भाव में भाव में शनि का गोचर अत्यंत शुभ फल प्रदान करता है। कन्या राशि वालों का साहस, पराक्रम बढ़ जाता है। नई नौकरी मिलती है, प्रमोशन हो जाएगी, व्यापार में उन्नति होती है, धन लाभ होता है, सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होती है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है तथा वाहन सुख भी प्राप्त होता है। जमीन जायदाद, मकान खरीदने के लिए अति उत्तम समय है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, बीमारी पास नहीं आएगी। सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। साढ़े सती समाप्त होने के कारण सभी प्रकार के लाभ होंगे तथा जीवन में खुशियां प्राप्त होती हैं। तुला राशि। तुला राशि वालों की साढ़े सती चल रही है। तुला राशि वालों को की ये अंतिम ढैया है। कुटुंब में, परिवार में दूरी बढ़ जाएगी। बिना किसी कारण के झगड़े शुरू हो जाते हैं। धन की हानि होती है, संतान को कष्ट होता है, सभी कार्यों में असफलता मिलती है, शरीर कमजोर हो जाता है, जीवन साथी को कष्ट प्राप्त होता है, घर छोड़कर दूर जाना पड़ सकता है, लाभ में कमी होती है, धन की कमी के कारण सुखों में कमी आती है।
वृश्चिक राशि, जन्मकालीन चंद्रमा पर शनि का गोचर वृश्चिक राशि वालों को बहुत कष्ट देगा। वृश्चिक राशि पर साढ़े सती चल रही है, शारीरिक रोग हो जाएंगे, मानसिक व शारीरिक परेशानियां बढ़ जाएंगी, बुद्धि काम करना बंद कर देगी, शरीर में आलस बढ़ जाएगा, चोट लगने व दुर्घटना का भय बढ़ जाता है, घर से दूर जाना पड़ सकता है, मित्रों से, भाइयों से झगड़े की संभावना है, धन का नुकसान होगा, व्यापार में हानि का योग है, सरकार से दंड भय रहता है, अपमान होता है तथा सभी कार्यों में असफलता प्राप्त होती है। धनु राशि, धनि धनु राशि वालों की साढ़े सती आरंभ हो जाएगी, क्योंकि जन्मकालीन चंद्रमा से ट्वेल्थ हाउस बारहवें भाव में शनि का ट्रांजिट होने से साढ़े सती आरंभ हो जाती है। धनु राशि वालों का अपने संबंधियों से, अन्य बड़े लोगों से मतभेद हो जाएंगे, घर परिवार से दूर जाना पड़ जाता है, स्वास्थ्य खराब हो जाएगा तथा धन का नुकसान होगा। मकर राशि, मकर राशि के इलेवेंथ हाउस में वृश्चिक राशि में शनि का गोचर अत्यंत शुभ फलदायक है। ग्यारहवां भाव लाभ भाव होता है। लाभ भाव में शनि का गोचर मकर राशि वालों का जमीन जायदाद में लाभ देगा, मकान बनने के चांसेस बढ़ जाएंगे, स्त्रियों से लाभ मिलेगा, व्यापार में उन्नति होगी, नौकरी में तरक्की मिलेगी, धन लाभ होगा, रोगों से मुक्ति मिलेगी, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा तथा सभी प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि के दसवें भाव में शनि का ट्रांजिट अशुभ फल देगा। नौकरी में या बिजनेस में परिवर्तन होगा, बिजनेस में हानि हो सकती है, रुकावटें अधिक आएंगी, धन का नुकसान होगा, मानसिक पीड़ा बढ़ जाएगी, घर से दूर जाना पड़ सकता है, स्त्री से मनमुटाव रहेगा, मान सम्मान में कमी आ जाएगी। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए वृश्चिक राशि में शनि का गोचर अशुभ फल देगा, शत्रुओं में वृद्धि हो जाएगी, स्त्री से व संतान से दुख प्राप्त होंगे, पिता या पिता समान व्यक्ति को मृत्यु तुल्य कष्ट प्राप्त होगा, धार्मिक कार्यों में इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, आय में कमी आएगी व धन हानि होगी, दुखों में वृद्धि हो जाएगी, शारीरिक रोग बढ़ जाएंगे, आरोप लगने का भी खतरा है, भाइयों से मित्रों से अनबन हो जाएगी।
अंत में शनि का वृश्चिक राशि में ट्रांजिट मिथुन, कन्या व मकर राशि वालों के लिए अत्यंत शुभ फलदायक है तथा सिंह, मेष, तुला, वृश्चिक व धनु राशि के लिए अशुभ फलदायक है। नमस्कार।